स्टार भारतीय sprinter Dutee Chand को भरोसा है कि वह Tokyo Olympic के लिए अच्छी तरह से तैयार होंगी। पिछले दो सालों में दो हज़ार अठारह एशिया गेम्स में उन्होंने दो सिल्वर मेडल जीते थे, जबकि जकार्ता में महिलाओं की सौ मीटर की रेस में उनका दूसरा स्थान भारत के लिए उस इवेंट में पहला मेडल था, जो केवल तीन दशकों में हुआ। दो सौ मीटर में उनकी सफलता सोलह सालों में भारत की पहली थी। सौ मीटर दौड़ के मुकाबले में ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने के लिए दुती को ग्यारह दशमलव एक पाँच सेकंड का समय निकालना होगा, जबकि उनकी अब तक की बेस्ट टाइमिंग ग्यारह दशमलव दो छः से ग्यारह दशमलव दो दो सेकंड तक रही है। दो हज़ार उन्नीस में नेपोली में एक ग्लोबल मीट में जीतने वाली पहली भारतीय sprinter बनी, जबकि इस साल की शुरुआत में Dutee Chand ने सौ मीटर और दो सौ मीटर में Khelo India यूनिवर्सिटी गेम्स में दो गोल्ड मेडल अपने नाम किए थे।
इस बार मैंने Tokyo Olympic की प्रिपरेशन कर रही थी। मैंने बहुत अच्छी तरह से प्रिपरेशन कर रही थी मैंने, क्योंकि मेरे साथ एक टीम था, जो टीम में मेरे coach, assistant coach, physiotherapy, massager, running partner सब मिलके हम ट्रेनिंग कर रहे थे। और मेरा पूरा उम्मीद था कि इस बार मैं Tokyo Olympic में पार्टिसिपेट करूँगी और देश के लिए मेडल लूँगी, और इसके लिए बहुत अच्छे तरह से मेहनत किया था मैंने। लेकिन कोरोना वायरस के वजह सब कुछ चला गया, मेरा सपना टूट गया। क्योंकि कोरोना वायरस के वजह आई ओ सी ने ओलंपिक को पोस्टपोन कर दिया है एक साल के लिए, जिसमें बहुत सारे एथलीट को तो दिक्कत पहुंचेगा, लेकिन मेरे को ज़्यादा पहुंचा है कि मैं जो पैसा इन्वेस्टमेंट किया था इसको तो वापस ला नहीं ला पाएंगे, जो मेहनत किया था मैंने वो भी नहीं ला पाएंगे। लॉकडाउन जब हो गया, लॉकडाउन के वजह घर में रुकना पड़ा, घर में रुकने से बहुत बड़ी टाइट हो गया, ट्रेनिंग बंद रहा। फिर भी मेरा उम्मीद है नेक्स्ट ईयर जो ओलंपिक होगा इसको अच्छी तरह से प्रिपरेशन करूँगी और देश के लिए मेडल लेने की कोशिश करूँगी। इसके लिए जो जो चीज़ ज़रूरत है तो मेरा उम्मीद है हमारा स्टेट गवर्नमेंट, हमारा जो जो प्राइवेट स्पॉन्सरशिप है वो मुझे सपोर्ट करेंगे और देश के लिए मेडल लेके प्राउड फील कराएंगे।